हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हो आप सभी। दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन लेकर आया हूं कि बीएड कैंडिडेटों ने केस किया था HTET के रिगार्डिंग कि अब की बार क्या हुआ कि HTET ने नोटिफिकेशन निकाला था कि पीआरटी पीआरटी जिसे हम प्राइमरी टीचर कहते हैं, उनके लिए बीएड वाले अप्लाई नहीं कर सकते। लेकिन दोस्तों सी टेट व अन्य टेट में बीएड वाले अप्लाई कर सकते हैं पीआरटी में। तो बीएड कैंडिडेटों ने क्या किया कि इकट्ठे होकर जो हाई कोर्ट है पंजाब और हरियाणा का चंडीगढ़ में अपील कर दी, यानी याचिका दर्ज कर दी कि बीएड वाले भी करना चाहते हैं पीआरटी के लिए आवेदन। तो दोस्तों कोर्ट से फैसला लेना चाहते हैं, कोर्ट से न्याय लेना चाहते हैं बीएड कैंडिडेट, ताकि प्राइमरी टीचर के लिए भी HTET के लिए आवेदन कर, कर सकें और एग्ज़ाम दे सकें। तो दोस्तों उसका फैसला आ चुका है और दोस्तों मैं संपूर्ण डिटेल से आपको जानकारी बताऊंगा। कृपया इस वीडियो को लगातार और कंटिन्यूस देखिएगा। आप हमारे इस YouTube channel Youth Indian को जरूर सब्सक्राइब करें। Youth Indian हमारा यूट्यूब चैनल है, इस पर जो भी फैसला आएगा आने वाले टाइम में मैं आपको ज़रूर दूंगा। और दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। और दोस्तों मैं आपको बताऊँगा कि क्या बीएड वालों के पक्ष में आएगा फैसला, पूरी जानकारी दूंगा। दोस्तों आ गया है कोर्ट का फैसला, ये देखिए दोस्तों प्रिंट आउट आपको दिखा रहा हूँ, ये है प्रिंट आउट। दोस्तों याचिका करता है, देखिए दोस्तों देवेंद्र कुमार शर्मा, देवेंद्र कुमार शर्मा याचिका करता है और अपोजिशन है state of Haryana and others. ये प्रेजेंट यानी केस को प्रेजेंट करने वाले हैं एडवोकेट हैं mister Rajat Mor, mister Rajat Mor advocate हैं। और दोस्तों अगली सुनवाई के लिए डिसीजन लिया है कोर्ट ने, अगली सुनवाई हो रही है 21/12/2018 को, 21 दिसंबर को फिर से कोर्ट लगेगी। और जो एससीईआरटी है, एससीईआरटी जो हरियाणा का एससीईआरटी है, वे अपने डॉक्यूमेंट पेश करेंगे, अपने दस्तावेज पेश करेंगे 7 दिनों के अंदर अंदर, और 21 तारीख को इसका फैसला संपूर्ण रूप से डाल दिया जाएगा। यानी इन्फॉर्मेशन 21 तारीख को ज़रूर से ज़रूर इसका फैसला आएगा, अंतिम फैसला आएगा 21 दिसंबर 2018 को। तब तक एनसीईआरटी क्या है प्रूफ लेकर आएगी और डॉक्यूमेंट पेश करेगी कोर्ट को। तो दोस्तों टाइम मांगा था एनसीईआरटी ने कि हमें टाइम दो, तो एक हफ्ते के अंदर वो डॉक्यूमेंट पेश करेंगे और 21/12/2018 को इसका फैसला आ जाएगा। और दोस्तों ये देख सकते हैं कि दिसंबर 10 दिसंबर 2018 को ये फैसला लिया गया, जो तारीख थी, तो 21/12/2018 नेक्स्ट डेट दी है, नेक्स्ट डेट दी है कोर्ट की कि 21/12/2018 को फिर से कोर्ट लगेगी और इसका फैसला सुनाया जाएगा। दोस्तों जज आप देख सकते हैं, जज का नाम आप देख सकते हैं और नेक्स्ट डेट आ चुकी है। और दोस्तों आपको पता है कि 10 दिसंबर को जो फैसला आना था, लेकिन अगली डेट एनसीईआरटी ने कहा कि हमें टाइम की आवश्यकता है, कुछ दस्तावेज और कुछ डॉक्यूमेंट इकट्ठा करके हम कोर्ट के पास, कोर्ट के सामने पेश करना चाहते हैं। तो नेक्स्ट डेट है 21/12/2018 को अंतिम फैसला आएगा। दोस्तों संपूर्ण जानकारी इस यूट्यूब चैनल पर मैं ज़रूर दूंगा। आप क्या चाहते हैं कि फैसला बीएड वालों के अकॉर्डिंग आना चाहिए या नहीं आना चाहिए, ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और दोस्तों मैंने बहुत सारे कानून विशेषज्ञ से बात की क्या बीएड वालों के पक्ष में आएगा फैसला, तो दोस्तों उन्होंने पूछा कि सी टेट में क्या होता है, तो मैंने बताया कि सी टेट में तो बीएड वाले अप्लाई कर सकते हैं पीआरटी के लिए। तो उन्होंने कहा कि 70% फैसला बीएड वालों के अकॉर्डिंग है कि बीएड वाले शायद बीएड वालों के लिए खुशखबरी आ जाए। तो दोस्तों देखने वाली बात है कि आखिर खुशखबरी आती है दुखखबरी कि बीएड वाले पीआरटी के लिए आवेदन करेंगे या नहीं करेंगे। दोस्तों जो भी फैसला आने वाला आने वाला है वो दोस्तों 21 दिसंबर को फैसला आएगा। आने वाला जो दोस्तों समय ज़रूर बताएगा, 21 दिसंबर ज़रूर बताएगा। दोस्तों जब भी फैसला आएगा मैं आपको तुरंत इस यूट्यूब चैनल पर बता दूंगा। Thank you दोस्तों, धन्यवाद। आप ज़रूर बताइएगा कि बीएड वालों के लिए यह फैसला उनके अकॉर्डिंग आना चाहिए या नहीं आना चाहिए, क्योंकि इससे बीएड वाले यदि फार्म भरेंगे तो पीआरटी वाले भी पीआरटी वालों पर बोझ बनता है, क्योंकि बीएड वाले और पीआरटी वाले इकट्ठे फार्म भरेंगे तो बहुत संख्या हो जाती है प्राइमरी टीचर के लिए। तो दोस्तों अगर फैसला बीएड वालों के अकॉर्डिंग आ जाता है तो फिर से ऑनलाइन प्रक्रिया फार्म अप्लाई करने की डेट आ जाएगी और दोस्तों देखने वाली बात होगी कि आखिर कोर्ट का फैसला आता है क्या। Thank you दोस्तों, धन्यवाद। कैसी रही ये वीडियो, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और हमारे इस यूट्यूब चैनल Youth Indian को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you very much.